Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा दस के विषय हिंदी का प्रश्न पत्र योजना, जहाँ पर आप प्रश्न पत्र की योजना देखेंगे, आपके जो प्रश्न पूछे जाएँगे उनकी योजनाबद्ध तरीके से यहाँ डिटेल में देखेंगे उन्हें किस तरह से आपके प्रश्न पूछे जाएँगे, कौन से रिलेट कितने प्रश्न भार रहेगा, और इसके बाद हम देखेंगे आपका हिंदी विषय का मॉडल पेपर। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करेंगे। यहाँ सबसे पहले फर्स्ट में दे रखा है उद्देश्य हेतु अंक भार, जो आपका अंक भार रहेगा वो रहेगा ज्ञान का रहेगा सोलह, अवबोध का रहेगा बत्तीस, अभिव्यक्ति का रहेगा चौबीस और मौलिकता का रहेगा आठ। टोटल जो योग रहेगा वो होगा अस्सी, यानी कि आपके जो पूर्णांक रहेंगे पेपर के अस्सी मार्क्स रहेंगे। सेकंड क्या देखते हैं हम, प्रश्नों के प्रकारवार अंक भार कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न के कितने अंक भार रहेंगे, अति लघुत्तरात्मक के कितने अंक भार रहेंगे। तो चलिए देखते हैं। वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न है आपके, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चंस हैं, उनमें आपको 12 ऑब्जेक्टिव वाइज मिलेंगे और 6 जो आपको मिलेंगे वो मिलेंगे रिक्त स्थान से रिलेटेड क्वेश्चंस। टोटल अंक भार जो रहेगा आपका यहाँ रहने वाला है 18। प्रश्न जो प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न रहेगा आपका एक अंक का, ठीक है, जो कि आपके टोटल पेपर का कितना परसेंट है, बाईस पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट, ठीक है। सेकंड जो रहेगा आपका रहेगा अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जो कि प्रश्नों की संख्या रहेगी आपकी बारह, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, अर्थात आपके बारह मार्क्स के टोटल क्वेश्चन होंगे। थर्ड लघुत्तरात्मक रहेंगे, लघुत्तरात्मक में फर्स्ट रहेगा थर्टीन प्रश्नों की संख्या रहेगी, जिसमें प्रत्येक प्रश्न दो अंक का रहेगा, यानी कि टोटल छब्बीस मार्क्स आपको यहाँ से मिलने वाले हैं। और लघुत्तरात्मक सेकंड में आपको मिलने वाले हैं टोटल प्रश्न चार, जिसका अंक रहेंगे प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का, टोटल आपको यहाँ से बारह नंबर मिलने वाले हैं। और लास्ट में आपको मिलेगा निबंधात्मक प्रश्न, जो कि प्रश्नों की संख्या रहेगी तीन, प्रत्येक प्रश्न होगा आपका चार मार्क्स का, तो यहाँ आपको कुल टोटल अंक मिलने वाले हैं निबंधात्मक से बारह प्रश्न, बारह अंक। तो टोटल जो योग है प्रश्नों की संख्या हो जाएगी पचास और कुल अंक प्रतिशत हो जाएगा आपका हंड्रेड परसेंट, अस्सी मार्क्स का पूर्णांक रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं आप विषय वस्तु का अंक भार कि कहाँ से आपके कितने अंक भार मिलेंगे। अपठित बोध गद्यांश और पद्यांश से आपको मिलेंगे दस क्वेश्चन, व्यवहारिक व्याकरण से मिलेंगे दस क्वेश्चन, पाठ्य पुस्तक जो आपकी क्षितिज गद्य है इससे मिलेंगे आपको उन्नीस, क्षितिज पद्य भाग से मिलेंगे उन्नीस, दोनों के बराबर बराबर हैं। पूरक पुस्तिका यानी कृतिका से मिलेंगे आपको दस प्रश्न, रचना निबंध से मिलेंगे चार प्रश्न, चार अंक, और रचना पत्र से मिलेंगे, निबंध से मिलेगा आपको चार अंक, पत्र से मिलेगा चार अंक और विज्ञापन लेखन इससे मिलेगा आपको चार अंक, ठीक है। तो टोटल अंक भार इससे भी हो गया हमारा अस्सी, ठीक है। समझ गए होंगे आप अपना कंप्लीट जो है प्रश्न पत्र योजना को। अब देखते हैं इस प्रश्न पत्र योजना की हमारे पास में ब्लू प्रिंट भी है, जिससे आप समझ सकते हैं आसानी से। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रही हूँ, आप इसे पूरा कंप्लीटली रीड भी कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले जो आपका पूछा जाएगा अपठित बोध, गद्यांश व पद्यांश, जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे तीन, ज्ञान से, अवबोध से रहेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न सात, टोटल आपके पास वस्तुनिष्ठ प्रश्न बनेंगे दस, ठीक है। इसी तरह से व्यवहारिक व्याकरण से ज्ञान से मिलेंगे आपको चार वस्तुनिष्ठ, अवबोध से मिलेंगे दो वस्तुनिष्ठ, अति लघुत्तरात्मक से मिलेंगे एक, अति लघुत्तरात्मक जो अवबोध है इसमें भी मिलेंगे आपको तीन मार्क्स, टोटल हो जाएंगे आपके दस मार्क्स। इसी तरह से रचना जैसे विज्ञापन लेखन है तो यहाँ पर आपका ये रहने वाला है अंक बार, ज्ञानोपयोग से मिलेंगे आपको दो, यानी निबंध से, और एक एक मिलेगा आपको कौशल निबंध से, ठीक है। तो एक एक मिलेगा वहाँ से, तो आपको टोटल जो मार्क्स रहेगा आपका निबंध का चार मार्क्स हो जाएंगे। इसी तरह से आप पूरा इसको जो ब्लू प्रिंट है आप इसको समझ सकते हैं कि कौन कौन से उठाकर के कौन कौन से प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं आपका मॉडल पेपर जो कि हमारे पास में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आया है। तो यहाँ आप इस मॉडल पेपर को कंप्लीटली देख सकते हैं कि किस पैटर्न के ऊपर आधारित आपका जो प्रश्न पत्र पूछा जाएगा अर्द्धवार्षिक परीक्षा का, वो किस तरह से आएगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले खंड ए है जिसमें आपको मिलेगा निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आपको एक अपठित गद्यांश मिलने वाला है यहाँ पर, जिसको आपको अच्छे से रीड करना है, केयरफुली रीड करना है और उनके आंसर देने हैं। फर्स्ट जैसे क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक है। सेकंड, अनुशासन कितने प्रकार का होता है। थर्ड है, व्यक्ति के जीवन का साध सघन साधना का काल है। फोर्थ है, अनुशासन के प्रकार प्रमाण है। फिफ्थ है, व्यक्ति के जीवन में किसका गहरा महत्व है, ठीक है। तो इस तरह से अपठित गद्यांश से हमें पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये क्वेश्चन बता रही हूँ। इसी तरह आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के और जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके रखिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको जब भी मैं आपका जो ये आंसर है इसका पूरे मॉडल पेपर का अपलोड करूँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए, आप उसे देख सकें। जल्द ही हम इनके जो आंसर पेपर हैं वो भी लाकर रहेंगे, तो जुड़े रहिए इसी तरह से। सबसे पहले हम रीड करेंगे इस जो मॉडल पेपर है इसे, then देखेंगे इसके आंसर नेक्स्ट वीडियो में।
नेक्स्ट मिलेगा आपको निम्नलिखित अपठित गद आ काव्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक आपको काव्यांश मिलने वाला है यहाँ, ठीक है? तो इसे पढ़िए और इससे रिलेट फिर आपको क्वेश्चन के आंसर देने हैं। जैसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे, पूरा कंप्लीट आपने काव्यांश पढ़ लिया, अब इससे क्वेश्चन पूछे जाएँगे। जैसे उपयुक्त काव्यांश का उचित शीर्षक है, आपको चार ऑप्शन दिए जाएँगे, इजीली आप एक ऑप्शन को क्लिक कर दीजिए। सेवन क्वेश्चन है, इस काव्यांश में किसकी पीड़ा का वर्णन है? कारकुन का शाब्दिक अर्थ है, आँखों का तारा होना का तात्पर्य है। काव्यांश में वर्णित पीड़ित वर्ग की आँखों में चमक कब आती है? माता का अचल कृति के रचनाकार हैं। जॉर्ज पंचम की नाक कहानी का उद्देश्य है। सेकंड क्वेश्चन आपको मिलने वाला है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, जहाँ पर आपको रिक्त स्थान दिए जाएँगे, आपको उनके आंसर लिखने हैं। जैसे भाववाचक संज्ञा की रचना मुख्य ब्लैंक प्रकार के शब्दों से होती है, सर्वनाम रिक्त स्थान प्रकार के होते हैं। शब्द जो किसी वस्तु, पदार्थ या जगह की मात्रा, तोल या माप का बोध कराते हैं, वे कहलाते हैं। हिंदी क्रिया पदों का मूल रूप ही ब्लैंक है। उपसर्ग शब्द के रिक्त स्थान जुड़कर शब्द का अर्थ बदल देते हैं। वे प्रत्यय जो धातु अथवा क्रिया के अंत में लगकर नए शब्दों की रचना करते हैं, उन्हें रिक्त स्थान प्रत्यय कहते हैं। इसी तरह से थर्ड क्वेश्चन आपको मिलने वाला है यहाँ, निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न के लिए उत्तर सीमा लगभग 20 शब्द है। आपको 20 शब्द में तो लिखना ही लिखना है इन सभी के आंसर, ठीक है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, संधि एवं संयोग में क्या अंतर है? समास शब्द की परिभाषा लिखिए। तिल का ताड़ बनाना मुहावरे का अर्थ लिखिए। आप भले तो जग भला लोकोक्ति का अर्थ लिखिए। चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? एक कहानी यह भी रचना में मनु भंडारी के साथ साथ और किसका व्यक्तित्व उभर कर आया है? सुशील वाद्यों से क्या अभिप्राय है? उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? राम लक्ष्मण परशुराम संवाद रामचरितमानस के किस कांड से लिया गया है? उत्साह कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? माता का आंचल पाठ के उन प्रसंगों के नाम लिखिए जो आपके दिल को छू गए हों। साना साना हाथ जोड़ी रिक्त स्थान यात्रा व्रत में भारत के किस क्षेत्र की यात्रा का वर्णन है? साना साना हाथ जोड़ी डॉट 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 यात्रा वृत्त में भारत के किस क्षेत्र की यात्रा का वर्णन है? तो आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने हैं। प्रति प्रश्न एक अंक का रहेगा, आपका बारह मार्क्स का टोटल ये रहने वाला है। अब देखते हैं खंड ब में, जहाँ पर आपको प्रश्न संख्या चार से प्रश्न संख्या सोलह तक के लिए प्रत्येक प्रश्न के लिए अधिकतम उत्तर सीमा चालीस शब्द लिखनी ही लिखनी है और प्रति प्रश्न आपका दो अंक का रहेगा यहाँ पर। जैसे फोर फोर क्वेश्चन है, हालदार साहब को दूसरी बार देखने पर मूर्ति में क्या अंतर दिखाई दिया? फिफ्थ क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत किस प्रकार के व्यक्तियों को अधिक स्नेह का पात्र मानते थे और क्यों?
तो आप ये देख रहे होंगे कि आपके जो पिछले क्वीज़ हैं या फिर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड गृह कार्य आए हैं और भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस हमने बताए हैं तो उनमें से ही ये कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि पूछे जा रहे हैं। तो आपको वो जो है आपके गृह कार्य हैं और भी इम्पोर्टेंट वीडियो जो हमने बताए हैं, मॉडल पेपर बताए हैं और भी जो क्वीज़ बताई हैं, तो आपको उन सभी को करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको एग्ज़ाम में बहुत अच्छे मार्क्स मिले और आपकी जो अपनी मेहनत है उसका आपको सफल एक सार्थक परिणाम मिले। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट देखेंगे सिक्स क्वेश्चन, लेखक ने सेकंड क्लास का रेल टिकट लेने का क्या कारण बताया है? लखनवी अंदाज अध्याय के आधार पर लिखिए। सेवेंथ क्वेश्चन है, काशी की क्या क्या विशेषताएं बताई गई हैं, संक्षेप में लिखिए। एट्थ क्वेश्चन है, सूरदास जी ने उद्धव एवं कमल पत्र में क्या समानता बताई है? नाइन्थ क्वेश्चन है, दोहा नामक छंद के लक्षण लिखिए। टेंथ क्वेश्चन है, कन्यादान कविता में एक माँ अपनी बेटी को क्या सीख दे रही है, संक्षेप में लिखिए। इलेवेंथ क्वेश्चन है, अट नहीं रही है कविता के आधार पर फाल्गुन ऋतु के सौंदर्य को संक्षेप में लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता, ऐसा क्यों कहा गया? माता का आंचल अध्याय के आधार पर संक्षेप में उत्तर लिखिए। नेक्स्ट है, नई दिल्ली का कायापलट क्यों किया जा रहा था? जॉर्ज पंचम की नाक अध्याय के आधार पर संक्षेप में लिखिए। नार्गे ने धर्म चक्र की क्या विशेषता बताई? साना साना हाथ जोड़ी अध्याय के आधार पर लिखिए। फिफ्टीन क्वेश्चन है, मन्नू भंडारी का जीवन व कृतित्व परिचय संक्षेप में लिखिए, या आप इस क्वेश्चन को करिए या आप इस क्वेश्चन को करिए। रामवृक्ष बेनीपुरी का जीवन व कृतित्व परिचय संक्षेप में लिखिए। सिक्सटीन क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद का जीवन व कृतित्व परिचय संक्षेप में लिखिए, या फिर आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, गिरिजा कुमार माथुर का जीवन व कृतित्व परिचय संक्षेप में लिखिए। इस तरह से नेक्स्ट देखेंगे खंड से, जिसमें आपको सेवनटीन क्वेश्चन मिलने वाला है। निम्नांकित पठित गद्यांश, पहले हमें अपठित गद्यांश मिला था, अब यहाँ आपको आपकी जो गद्य और पद्य भाग है उन्हीं से रिलेट एक पैराग्राफ दिया जाएगा। जैसे सबसे पहले आपको दिया गया है पठित गद्यांश की सह प्रसंग व्याख्या कीजिए, उत्तर सीमा लगभग साठ शब्द तो होनी ही होनी चाहिए। तो ये अपठित गद्यांश है, आपको दो गद्यांश दिए जाएंगे, इनकी आपको संपूर्ण सप्रसंग व्याख्या लिखनी है। ठीक है, पहले प्रसंग लिखना है, then व्याख्या लिखनी है। आपको दो पट, यहाँ पर दो पठित गद्यांश दिए जाएंगे, आपको कोई भी एक करना है। इसी तरह से आपको पठित पद्यांश मिलेगा एटीन क्वेश्चन में, जिसकी सीमा लगभग साठ शब्द, आपको साठ शब्द तो लिखने ही लिखने हैं, इससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं, जिसमें आपको प्रसंग लिखना है, व्याख्या लिखनी है। तो यहाँ भी आपको आपके पद्य भाग से रिलेट ही मिलेगा पढ़ा हुआ, तो आप इसे कर सकते हैं, या तो पहले पैराग्राफ को करें या फिर दूसरे पैराग्राफ को, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे नाइनटीन क्वेश्चन, बाल गोविंद भगत को साधु क्यों कहा गया है, विस्तार से वर्णन कीजिए। या इस क्वेश्चन को करिए, नवाब साहिब ने अपने खानदानी रईस होने का भाव किस प्रकार प्रकट किया, लखनवी अंदाज व्यंग्य के आधार पर लिखिए। नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन है, गोपियों के द्वारा हमारे हरी हारिल की लकड़ी कहने का क्या तात्पर्य है, या उत्साह कविता का केंद्रीय भाव लिखिए। आप दोनों ही प्रश्नों में से एक क्वेश्चन कर सकते हैं। नेक्स्ट मिलेगा आपको खंड द, जिसमें आपको मिलेगा प्रश्न संख्या 21, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर 300 से 350 शब्दों में सार गर्भित निबंध लिखिए। आपको यहाँ कुछ विषय दिए गए हैं निबंध से रिलेट, जिनमें आपको मिलेगा विषय जैसे यहाँ है राष्ट्रीय एकता, पर्यावरण प्रदूषण कारण और निवारण, सड़क सुरक्षा, जहाँ पर आपको इनका जैसे राष्ट्रीय एकता है उसके प्रस्तावना लिखनी है, राष्ट्र के लिए एकता आवश्यक लिखनी है, कि एकता के बाधक तत्व लिखने हैं, एकता के पोषक तत्व लिखने हैं और लास्ट में लिखना है उपसंहार। इसी तरह से आपको पर्यावरण प्रदूषण का लिखना है निबंध, इसी तरह से आपको सड़क सुरक्षा से रिलेटेड पैराग्राफ लिखना है। तो आप कोई भी तीनों में से एक विषय उठा करके निबंध लिखिए, ठीक है। और चौथा भी दे रखा है मातृभाषा और उसका महत्व, तो आप इन चारों में से ही कोई भी एक विषय पर निबंध लिख सकते हैं। कम से कम आपके 300 से साढ़े तीन सौ शब्द तो होने ही चाहिए, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका रहने वाला है चार मार्क्स का। इसी तरह आपका लास्ट क्वेश्चन आपको मिलने वाला है यहाँ पर प्रश्न संख्या 22, आपका नाम गौरव है, आप अपने विद्यालय की क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, विद्यालय में अधिक खेल सामग्री मंगाने के लिए प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखिए, या आपको लिखना है पढ़ाई हेतु छात्रावास में रह रहे अपने छोटे भाई को पत्र लिखकर कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव हेतु विभिन्न उपायों की जानकारी दीजिए। तो आप दोनों ही जो प्रार्थना पत्र है उनमें से एक प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं। एक आपको ऊपर प्रार्थना पत्र दिया गया है, नीचे आपको एक छोटे भाई को पत्र लिखना है। तो दोनों ही आप इनमें से एक उठा सकते हैं और आप अपना इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। ये भी चार मार्क्स का रहेगा। और लास्ट आपका क्वेश्चन है प्रश्न संख्या तेईस, जिसमें आपको मिलेगा आपका मित्र फूलों से बनी वस्तुओं, गुलदस्ते, हार मालाएं आदि की बिक्री कर बिक्री बढ़ाना चाहता है, उसकी सहायता के लिए एक विज्ञापन तैयार कीजिए। आपको यहाँ एक विज्ञापन लिखना है।
कि आपका मित्र है, फूलों से बनी हुई वस्तु बेचना चाहता है, अपनी उनकी बिक्री बढ़ाना चाहता है तो आप उसकी सहायता के लिए किस तरह का एक विज्ञापन तैयार करेंगे वो लिखना है। उत्तर सीमा आप ध्यान रखिए 25 से 50 शब्द तो मिनिमम होने ही चाहिए। या फिर आप लिख सकते हैं, कला अंकुर संस्था की कला विधि में कुछ चित्र पेंटिंग्स बिक्री के लिए उपलब्ध है, इस हेतु एक विज्ञापन लगभग 25 से 50 शब्दों में लिखिए। तो जो कुछ पेंटिंग्स हैं वो बिक्री के लिए उपलब्ध हैं किसकी? कला अंकुर संस्था की। तो आपको उसके लिए भी एक विज्ञापन लिखना है। ठीक है, तो इस तरह से ये हमने देखा हिंदी का मॉडल पेपर कंप्लीट, जिसमें आपने समझा होगा कि किस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन-कौन से भाग से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ हमने इस मॉडल पेपर को देखा है। नेक्स्ट पार्ट में हम आपके लिए इस मॉडल पेपर का कंप्लीट जो आंसर की है वो भी लेकर आएंगे। तो इसी तरह हमारे चैनल के साथ में आप जुड़े रहिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको इसका जो मॉडल पेपर का जो आंसर की है जैसे ही अपलोड हो तुरंत से मिल सके। ठीक है, तो हम फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।